किसी ने जिकर नहीं किया यह फोटो किसकी है? यह भिटल भाई पटल जी का है और आज जितने सारे वक्ते बे हम दिये हम भी दिये हैं हम यह इनको समरें करनाा ज़ी और उसके साथ भी और एक नाम हमारी तरफ से जिकर होनी की आवशकता है वह सचिदानंद सिन्ना जी का जो पहले अदक्ष थे हमारे सम्विदान प्रणन सभा का जी ठीक वह सुस्त पड़े हो गए फिर राजंदर वागू उसका बने चली श्री जी श्री असदुदी नौवे जी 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 बहुत शुक्रिया सर आपने मुझे आज एक तारीखी बहस पर बोलने का मौका दिया मौतरम जनाब इस एवान के 75 साल के पार्लिवानी सफर की तक्मील पर हम बहस कर रहे हैं मैं सबसे पहले अपनी जानिव से खिराज एक एखिदत पेश करना चाहूंगा मौला حفظ الرह्मान सहाब को जो पहली और दूसरी पार्लिमेंट के मेंबर थे मेरे खायद सालारे मिलत सलाहुदी नुवेसी को सुलिमान सेट सहाब को और मौलाना बनातवाला सहाब को जनाब महतरम इस एवान की नाकामियों का भी जिकर हमको करना जरूरी है 75 साल का तारीखी सफर इस एवान ने मुकंबल किया ये एवान एक अमारत नहीं है मेरे नजर में ये एवान इस वतन अजीज का एक दिल है जो बाहर जो गरीब और मजलूम अवाम की तकलीफ को महसूस करे इसलिए मैं इसको दिल कहता हूँ मैं आपके सामें 15 मिसालें पेश करूँगा जहां पर इस आईवान ने अपनी नाकामी का सबूत पेश किया एक उस वक्त जब दिली की सड़कों पर सिखों के नसल कशी की जा रही थी एक उस वक्त जब 6 डिसंबर को बाबरी मजद की शहादत हुई आ रहा हूँ आ रहा हू जिसमें रेशम के कारवार को खतम किया गया मुसल्मानों को दफना दिया और वहाँ पर फूल गोबी उगना शुरू हो गई एक उस वक्त नाकामी साबित हुई जब मुजफर नगर और गुजरात में नसल कशी की गई एक उस वक्त सर जब आपके हम देखते हैं के बना आ गया जिसको एक साल के लिए बना गया था 58 में हम 2023 में आ गये एक उस वक्त नाकामी साबित हुई जब हम देख रहें कि आज ये जो दिल है भारत का दिल है ये हिंदुस्तान का इंडिया का दिल है आज गरीबों में मजलूमों में मुसल्मानों में कश्मीर की आवाम में दलितों में आदिवासियों में इस एवान की महबत और एतिमाद खتم हो रहा है कम हो रहा है इसलिए जनता सड़कों पर आकर इतिजाज कर रही है क्योंकि उनको लग रही कि ये मारत बन चुकी हमारा दिल नहीं है चाहे सी डबले का पोटेस्ट हो चाहे किसानों का पोट करेंगे इस एवान को दिल नहीं रखेंगे तो याद रखिये ये हमारी पारलीमानी जमूरियत के लिए वड़ा नुकसान्दे थाबित होगा और नुकसान्दे इसलिए भी होगा क्या हम को अपने खाब गफलत से अपनी जिम्मेदारियों से निभाने के लिए क्या भगत स से बनीवी जरूर है मगर ये इस इमारत में दिल है इस इमारत को दिल के तोर पर रखरा रखना पड़ेगा स्पीकर सर एक और मिसाल दे रहा हूं जहां पर इस एवान की नाकामी है सर अब तक लोगसवा के कितने आठ सो निन्यानवे मेंबर कामियाब होए अब बताईए सर प जबके एक हजार सतर को इस ऐवान के मेंबर होना चाहिए था कितना डिप्रिवेशन है सर कितना डिप्रिवेशन है बानवे फीसड डिप्रिवेशन है इस मौझूदा पारलिमेंट में स्पीकर साथ सिर्फ 26 है 14% मुसल्मान और सिर्फ 4.8 उनका रेप्रिजेशन है यह जब दिल में एक चौदा फीसद आबाजी की नुमाइंदगी नहीं होगी तो आप क्या फैसले करेंगे क्या इस एवाइन को हम कहेंगे कि यह रेप्रेजिटिटिफ फॉम आफ डिमोकरसी है स्पीकर सार मैं आपके एक और मिसाल देना चाह रहा हूं बाबा साही बंबेट करको हमने सच साबित कर दिया स्पीकर सार आखरी मैं आपको बताना चाहूंगा कि आज आप देखिए कि चानकिया ने क्या कहा था चानकिया ने सही कहा था चानकिया ने सही कहा था कि जब राज चलाने वाले व्यापारी हो जाएंगे तो उस राज के लोग बिकारी हो जाए फॉर्स पास दो पॉस सिस्टम जिसके पास एक मधब का ओठ होगा जिसके पास दौलत होगी वही इस एवान में आ रहा है इसलिए हम कहे रहें कि आप इस जमूरियत की ना कहीं है जमूरियत कमजोर ना हो जाए मुझे इस बात का ड़र है सर आखिर में सर आखिर में मैं खतम करने से पहले एक बहुत बड़े शायर ने कहा था उस पर खतम करना चाहोंगा कि अभी चरागे सर राह को कुछ खबरी नहीं अभी गिरानी शब में कमी नहीं आई निजात दीडेय दिल की घरी नहीं आई चले चलो कि अबछी नहीं आई स्पीकर साब आखिर में याद रखिए एक बात को मैं सबसे कह रहा हूँ कि पिच बदलने से गेम नहीं बदलता गेम को बदलना पड़ेगा आप पिच बदल रहें वरना याद रखिए जब तक हम अपने जमूरी उसूलों पर रूल अफ लाव पर सम्विधान पर अटूट अमल नहीं करेंगे वरना याद रखिए कही नहीं अमारत भी हिटलर की राइस टैक क्यों अमारत ना थाबित हो जाए बहुत बहुत शुक्रिया सर्थ यह नहीं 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 श्री श्री अर्विन सावाथ